हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। Welcome on my YouTube channel nursing life and education. आज का जो सेशन हमारा रहेगा वो रहेगा otitis Media. क्या होता है otitis Media, तो उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे आज, ठीक है। तो इस सेशन के दौरान हम क्या क्या देखेंगे, देखिए जो भी MSN का एक पैटर्न होता है किसी भी डिजीज़ को पढ़ने का, तो वो सारा इसके अंदर हम क्या करेंगे, फॉलो करेंगे, ठीक है। जिससे क्या होगा, अच्छे से अपन को क्या डिजीज़ समझ में आ जाएगी। देखिए कोई भी डिजीज़ पढ़ते हैं तो उसका क्या हमें देखना पड़ता है, पहले इंट्रोडक्शन देखना पड़ता है, ठीक है, फिर उसकी डेफिनेशन देखनी होती है, ठीक है। ईटियोलॉजी हो गया, रिस्क फैक्टर हो गया, उसका मैनेजमेंट क्या हो गया, उसकी पैथोफिजियोलॉजी क्या हो गया, टाइप्स क्या होता है, तो सारा इस सेशन के दौरान मैं आपसे डिस्कस करूँगा, ठीक है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। तो आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से, ठीक है। क्या होता है इंट्रोडक्शन, मतलब कि otitis Media होता क्या है। देखिए ये otitis Media, ओटाइटिस आइटिस आ गया मतलब कि इन्फ्लामेशन हो रहा है। किसका इन्फ्लामेशन हो रहा है, मिडिल ईयर का हो रहा है, ठीक है। देखिए जो मिडिल ईयर होता है उसमें क्या होता है, बैक्टीरियल या वायरल कोई भी किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन होने की वजह से क्या होता है कि वहाँ पे जो भी मिडिल ईयर की जो लेयर्स होती है उसमें क्या होता है, इन्फ्लामेशन होने लगता है, ठीक है। अब इन्फ्लामेशन होने के कई कारण हो सकते हैं। यूस्टेकियन ट्यूब है वो ब्लॉकेज हो गई, कोई बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन हो गया, इस वजह से हो सकता है, ठीक है। तो आज वही सारी चीज़ें हम इस सेशन के दौरान डिस्कस करेंगे। Infection of the middle ear due to the blockage of Eustachian tube. देखिए जो यूस्टेकियन ट्यूब होती है वो कनेक्ट करती है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को मिडिल ईयर से, ठीक है। अगर उसमें ब्लॉकेज आ गया तो इस वजह से भी क्या हो सकता है, हमारा मिडिल ईयर में इन्फेक्शन हो सकता है, ओके। सेकंड होता है otitis media can occurs as a result of the cold sore throat. देखिए मेनली तो किसकी वजह से होता है, बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है। और इसके रिस्क फैक्टर जैसे कि सोर थ्रोट हो गया, ठीक है, इन कोल्ड हो गया, इनकी वजह से भी हो सकता है, ठीक है। सेकेंड आता है definitions. The otitis media is a group of inflammatory disease of the middle ear. मतलब कि ये क्या होती है, मिडिल ईयर की क्या होती है, इन्फ्लामेटरी डिजीज है, एक प्रकार की इन्फ्लामेटरी डिजीज है। देखिए ओटाइटिस, आइटिस आ गया, आइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन, ठीक है, किसका है, मिडिल ईयर का, ओके। सेकंड है if fluid is also form. देखिए जो otitis Media है इसके हम टाइप्स देखेंगे, ठीक है। तीन टाइप्स के होते हैं, एक्यूट हो गया, क्रॉनिक हो गया और हो गया सीरियस otitis Media. जो सीरियस otitis Media होता है तो इसके अंदर क्या होता है, जो हमारा मिडिल ईयर होता है उसमें क्या होता है, फ्लूइड का अक्यूमुलेशन होने लग जाता है। फ्लूइड का अक्यूमुलेशन का मतलब होता है इसके अंदर फ्लूइड का जमाव होने लग जाता है, अक्यूमुलेशन होने लगता है। फिर आते हैं इसकी ईटियोलॉजी। ईटियोलॉजी का क्या मतलब होता है, most common cause of virus होता है। देखिए जो वायरस होता है, वायरस में भी कौन सा होता है, रेस्पिरेटरी सिंसाइटियल वायरस है। सेकंड है इन्फ्लुएंजा वायरस। और बैक्टीरिया की बात करें तो बैक्टीरिया के अंदर आता है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया, ठीक है। तो इसके अंदर दो वायरस के नाम याद रखना और एक बैक्टीरिया का नाम रखना, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया। फिर आते हैं इसके रिस्क फैक्टर। रिस्क फैक्टर्स क्या क्या हो सकते हैं। रिस्क फैक्टर हो गया जैसे कि कोल्ड हो गया, सोर थ्रोट हो गया, ये इसके क्या आ गया, रिस्क फैक्टर होता है, ओके। मतलब कि जैसे कि कोल्ड हो गया, जुकाम हो गया, तो इसकी वजह से भी हमें क्या हो सकता है, otitis Media हो सकता है। कैसे होगा otitis Media, ये हम पैथोफिजियोलॉजी के अंदर समझेंगे।
ठीक है, ये डायग्राम है, तो ये आपको ये समझ में आ रहा है कि इनर ईयर, इंटरनल ईयर बोल सकते हैं या इनर ईयर बोल सकते हैं, मिडिल ईयर, और ये हो गया एक्सटर्नल ईयर। ठीक है, जो मिडिल ईयर होता है ना, ये वाला हो गया मिडिल ईयर, ये हो गई यूस्टेकियन ट्यूब। अब इसके अंदर किसी भी प्रकार का ब्लॉकेज हो गया तो यहाँ पे कोई भी फ्लूइड होगा उसका अक्यूमुलेशन होने लगेगा। फ्लूइड कहीं पे भी बॉडी के अंदर अक्यूमुलेशन होता है तो उसके अंदर क्या होता है, बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन होने का खतरा रहता है। अगर बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन होता है तो वहाँ पे क्या होता है, इन्फ्लामेशन हो जनरेट होता है। ठीक है, ठीक है, तो ये बता रखा है कि इसके अंदर समझाया हुआ है कि ये inflammation and the fluid accumulation in the middle ear. Middle ear के अंदर क्या क्या होने लग जाएगा, एक तो इन्फ्लामेशन होने लग जाएगा, फ्लूइड का अक्यूमुलेशन होने लग जाएगा। ठीक है, अब इसकी पैथोफिजियोलॉजी देखते हैं। देखिए कभी भी कुछ भी पैथोफिजियोलॉजी लिखते हैं तो हमें पहले उसका कारण लिखना होता है, किस वजह से हो रही है, क्या हुआ। पहले इन्फेक्शन हुआ, किसका इन्फेक्शन हुआ, बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन हुआ। फिर इन्फेक्शन कहाँ हुआ, हमारे जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसके अंदर हुआ। ठीक है, फिर अपर रेस्पिरेटरी जो ट्रैक्ट है वहाँ से कहाँ गया इन्फेक्शन, वहाँ से हमारे जो मिडिल ईयर में गया। मिडिल ईयर में किसकी हेल्प से गया, यूस्टेकियन ट्यूब से गया। ठीक है, देखिए मैं बताता हूँ आपको, ये यूस्टेकियन ट्यूब ये किससे कनेक्ट हो, जो ये यूस्टेकियन ट्यूब है ये किससे कनेक्ट होती है, हमारे यूस्टेकियन ट्यूब ये हमारे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से कनेक्ट होती है। ठीक है, किसको कनेक्ट करती है, मिडिल ईयर को कनेक्ट करती है। ओके, फिर आता है infection transfer from the upper respiratory tract to middle ear by the Eustachian tube. Second आता है एक्जुडेट्स एंड the, देखिए अब मिडिल ईयर में इन्फेक्शन हो गया तो वहाँ पे क्या होगा, एडिमा होगा। साथ ही जो एक्जुडेट्स का मतलब होता है कि जो भी सबस्टांस का सीक्रेशन होगा, मतलब कि फ्लूइड्स वगैरह का सीक्रेशन करेगा ये। साथ ही फिर क्या होगा, ठीक है, फिर डिक्रीज रिट्रैक्शन ऑफ the जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन होती है, हमारी जो ईयर की जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन होती है वो क्या होगा, उसका डिक्रीज रिट्रैक्शन रिट्रैक्शन होना स्टार्ट हो जाएगा। फिर आता है serous exudates in the middle ear, मतलब कि जो हमारा मिडिल ईयर वहाँ पे क्या होगा, सीरस फ्लूइड का क्या होगा, सीक्रेशन होने लग जाएगा। साथ ही उससे क्या होगा, पस फॉर्मेशन होने लग जाएगा। पस फॉर्मेशन होगा तो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन क्या होगी हमारी, रप्चर होने लग जाएगी। जब टिम्पेनिक मेम्ब्रेन रप्चर होती है तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं अक्यूट otitis Media. क्या क्या हुआ वापस से देखते हैं। पहले इन्फेक्शन हुआ, कहाँ हुआ, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में हुआ। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से कहाँ जाएगा इन्फेक्शन, यूस्टेकियन ट्यूब की हेल्प से जो मिडिल ईयर है वो मिडिल ईयर में जाएगा। मिडिल ईयर से क्या होगा, वहाँ पे फ्लूइड और एक्जुडेट्स का क्या होगा, सिक्रेशन होगा, एडिमा होगा वहाँ पे। फिर जो हमारी टिम्पेनिक मेम्ब्रेन है उसका क्या होगा, रिट्रैक्शन होने लग जाएगा। रिट्रैक्शन होने की वजह से क्या होगा, serous exudates in middle ear, जो हमारा मिडिल ईयर वहाँ पे क्या होगा, सीरस जो एक्जुडेट्स सीरस फ्लूइड्स का क्या होगा, सिक्रेशन हो जाए होने लग जाएगा। जो सीरस फ्लूइड है वो वहाँ पर थोड़ा टाइम के लिए रहेगा तो पस फॉर्मेशन करने लग जाएगा। पस फॉर्मेशन होगा, उसके बाद क्या होगा, जो हमारे टिम्पेनिक मेम्ब्रेन है वो रिप्चर होने लग जाएगी। फिर उससे क्या होगा, एक्यूट, इसको क्या बोलेंगे, मतलब कि टिम्पेनिक मेम्ब्रेन क्या होगी, रप्चर होने लग जाएगी। तो इस कंडीशन को हम बोलेंगे एक्यूट otitis Media.
ओके, I hope आपको समझ में आया होगा। फिर इसके टाइप्स देखते हैं, ठीक है। अब इसके टाइप्स है तीन प्रकार के होता है, एक्यूट, सीरियस और क्रोनिक, ठीक है। अब एक्यूट इनकी जो ड्यूरेशन है ना उसकी बेसिस पे इनको टाइप्स क्लासिफिकेशन किया गया है, ठीक है। अगर सिक्स वीक से अगर उसका टाइम पीरियड सिक्स वीक से कम है कम का है तो उसको हम एक्यूट में रखेंगे, और अगर सिक्स वीक से ज़्यादा है या थ्री मंथ से ज़्यादा है तो हम इसको सीरियस otitis Media में रखेंगे। और अगर एक्यूट otitis Media का रिपीटेशन बार बार हो रहा है, एक्यूट otitis Media का रिपीटेशन बार बार हो रहा है तो इसको हम क्रॉनिक otitis Media के अंदर रखेंगे, ठीक है। अब इनके पॉजिटिव एजेंट्स क्या हो क्या हो सकते हैं। अब देखिए एक्यूट कंडीशन में क्या होता है कि बैक्टीरिया, इसका कारण मेन कारण क्या होता है, बैक्टीरिया होता है, ठीक है। अब बैक्टीरिया भी कौन कौन से हैं, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया हो गया, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा बैक्टीरिया हो गया, ठीक है। अब ये पाया किस में जाता है, ये मोस्ट कॉमन किस में पाया जाता है, चिल्ड्रंस में पाया जाता है, ठीक है। फिर आता है सीरियस otitis Media, ठीक है। ये देखिए मतलब कि इसके अंदर सीरियस का मतलब होता है इसके अंदर फ्लूइड का क्या होने लग जाता है, अक्यूमुलेशन होने लग जाता है, ठीक है। साथ ही अब यूस्टेकियन ट्यूब है उसमें क्या हो जाएगा, ब्लॉकेज होने की वजह से जो हमारी यूस्टेकियन ट्यूब है उसमें क्या हो जाएगा, ऑब्स्ट्रक्शन आने की वजह से वहाँ पे नेगेटिव प्रेशर जनरेट होने लग जाएगा, ठीक है। और साथ ही में ये क्या होता है, मोस्ट कॉमन कारण होता है, मतलब कि जो इंडिया है, हमारे इंडिया के अंदर मोस्ट कॉमन डिफनेस, मतलब कि जो बहरेपन का जो मेन सबसे मोस्ट कॉमन कारण है वो सीरियस otitis Media है, ठीक है। अब आता है क्रॉनिक otitis Media. इसमें क्या होता है, क्रॉनिक इन्फेक्शन की वजह से होता है। I hope आपको टाइप समझ में आ गए होंगे। अब देखते हैं इसके क्लिनिकल फीचर्स क्या क्या होते हैं। फर्स्ट क्लिनिकल फीचर है इसका ओटेल्जिया। क्या है? ओटेल्जिया। ओटेल्जिया का मतलब होता है कि ओटेल्जिया पेन इन ईयर, हमारा जो पेन है मतलब कि ईयर है, ईयर के अंदर क्या हो रहा है, पेन हो रहा है। ओके, फिर होता है ओटोरिया। ओटोरिया का मतलब होता है कि inflammation of the ear with the purulent discharge, मतलब कि इसके अंदर क्या पस का डिस्चार्ज हो रहा है या प्लूरेंट मतलब कि ऐसे गंधयुक्त पदार्थों का, गंधयुक्त फ्लूइड का डिस्चार्ज हो रहा है और इन्फ्लामेशन हो रही है। किसके अंदर हो रही है? हमारे ईयर के अंदर हो रही है। ओके, फीवर हो सकता है हमारे जो पेशेंट है उसको फीवर हो सकता है, बैलेंस डिस्टर्बेंस हो सकता है उसका, evidence of the hearing loss मतलब कि एविडेंस मिल सकता है उसका, मतलब कि हियरिंग लॉस के, मतलब कि इसके क्लिनिकल फीचर्स क्या क्या है, हियरिंग लॉस हो सकता है उसका, बैलेंस डिस्टर्बेंस हो सकता है, फीवर हो सकता है, ओटेरिया ओटेलेजिया हो सकता है, ठीक है, ओटोरिया हो सकता है, इरिटेशन हो सकता है और लॉस ऑफ एपेटाइट हो सकता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं इसके कॉम्प्लिकेशन क्या क्या हो सकता है। मेनिंजाइटिस, जैसे कि डायग्राम में दिखाया गया कि जो ब्रेन की जो लेयर्स होती है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड की जो लेयर्स होती है, ठीक है, क्या क्या बताया, एक तो ब्रेन बताया मैंने और एक होती है स्पाइनल कॉर्ड। जो स्पाइनल ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड की जो लेयर्स होती है जिनको मेनिंजेस बोलते हैं, उनमें क्या होने लग जाता है, इन्फ्लामेशन होने लग जाता है इसकी वजह से, otitis Media की वजह से। ओके, फिर आता है फिर आता है मैस्टोइडेक्टोमी। मैस्टोइडेक्टोमी जैसे कि डायग्राम में दिखाया गया कि जो हमारा ईयर है, ईयर के पीछे की जो बोन्स होती है, मैस्टोइड बोन बोलते हैं इसको, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, इन्फ्लामेशन होने की वजह से, मतलब कि जो otitis Media otitis Media की वजह से मैस्टोइडाइटिस हो जाता है, मतलब कि ब्रेन एब्सेसिस होने लग जाता है, मतलब कि पीछे की साइड जो ईयर है इसके पीछे की साइड क्या होने लग जाता है, इन्फ्लामेशन होने लग जाता है। तो मैस्टोइड बोन है उसमें इन्फ्लामेशन होने लग जाता है। अब HYDROCEPHALUS, HYDROCEPHALUS से आप I hope मैं जानता हूँ कि आप रूबरू हो चुके होंगे, पेशेंट पे देखा होगा आपने पीडियाट्रिक के अंदर, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जो हमारे जो बच्चे का जो हेड होता है वो क्या होने लग जाता है, बल्ज होने लग जाता है। बल्ज का मतलब होता है कि बड़ा होने लग जाता है, ठीक है। जैसे नॉर्मल बेबी का जो हेड सरकमफेरेंस होता है वो कितना होता है, थर्टी फोर सेंटीमीटर के लगभग होता है, ठीक है। बट इसके अंदर थर्टी सिक्स, थर्टी एट, ठीक है, फोर्टी तक, फोर्टी से ऊपर चला जाता है। सी एस एफ लीक, मतलब कि जैसे कि ईयर है, ईयर से क्या होने लग जाएगा, सी एस एफ का लीकेज होने लग जाएगा। ओके, ये इसके कॉम्प्लिकेशन है। I hope आपको समझ में आए होंगे। फिर इसका डायग्नोसिस देखते हैं, डायग्नोसिस कैसे करेंगे। कभी भी किसी का भी डायग्नोसिस करना होता है पहले उसकी हिस्ट्री कलेक्शन किया जाता है। हिस्ट्री कलेक्शन का मतलब हो गया मतलब कि जैसे कि उसका पास्ट हिस्ट्री लेना, ठीक है, मतलब कि कब से हो रहा है, ठीक है, कितने में रिपीटेशन हो गया है, पिछली बार कब आया था, सारी चीज़ें इसके अंदर अपन उससे जो या तो पेशेंट खुद बता दे या उसके जो अटेंडर्स है, उसके फैमिली मेम्बर्स है, उसके जो फ्रेंड्स है, उसके रिलेटिव रिलेटिव्स है, उनसे अपन पूछेंगे। ओके, फिर इसका फिजिकल एग्जामिनेशन करना। तीसरी स्टेप हम लेंगे ऑडियोमेट्री और रेट टेस्ट करेंगे। ऑडियोमेट्री टेस्ट का मतलब होता है कि उसकी जो हियरिंग कैपेसिटी है या हियरिंग जो हियरिंग चेक करेंगे इसके अंदर, मतलब कि कितना सुन पा रहा है कितना नहीं सुन पा रहा है, वो सारी चीज़ें चेक करेंगे। ट्यूनिंग फ्रॉक टेस्ट, ये भी हियरिंग टेस्ट होता है, मतलब इसके अंदर हम दोनों तरफ ट्यूनिकेट लगा के, मतलब ट्यूनिकेट से बजा के देखेंगे कि तो इधर ज़्यादा सुनाई दे रहा है या इस साइड से ज़्यादा सुनाई दे रहा है, ठीक है। फिर होता है bone ossicle test. Bone ossicle test में क्या करेंगे, बोन कंडक्टिंग टेस्ट करेंगे, मतलब कि हमारे जो बोन्स पाई जाती है, देखिए जो हमारा ईयर है उसके अंदर तीन बोन पाई जाती है, मेलियस, इनकस और स्टेपीज, ठीक है, मिस बोन बोलते हैं इनको। इनके अंदर कोई कंडक्शन की वजह से कोई ब्लॉकेज या कंडक्शन नहीं हो रहा है, ये सारी चीज़ें हम इससे चेक करेंगे बोन ओसिकल टेस्ट के थ्रू। हम मतलब कि इनके अंदर देखेंगे कि कंडक्शन हो रहा है। कंडक्शन का मतलब होता है कि यहाँ से जो भी वेव आ रही है या जो तरंग आ रही है या जो क्या बोलते हैं साउंड आ रहा है वो आगे पहुँचा पा रहा है क्या नहीं पहुँचा पा रहा है, ठीक है, ये सारा इसके अंदर हम टेस्ट करेंगे। ओके, अब देखते हैं इसका मैनेजमेंट कैसे करेंगे। देखिए कभी भी किसी का मैनेजमेंट करना होता है हम तीन प्रकार से करते हैं, मेडिकल मैनेजमेंट, सर्जिकल मैनेजमेंट और एक होता है नर्सिंग मैनेजमेंट, ठीक है। अभी इस वीडियो के दौरान मैं आपको नर्सिंग मैनेजमेंट नहीं बता रहा हूँ। नर्सिंग मैनेजमेंट के लिए मैं एक अलग से क्लास लूँगा, ठीक है, जिसके अंदर मैं आपको बताऊँगा कि नर्सिंग मैनेजमेंट कैसे लिखना होता है।
ठीक है। और प्रायोरिटी वाइज आप अगर नर्सिंग मैनेजमेंट लिखोगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा और एग्जामिनर अच्छे मार्क्स देके जाएगा आपको, ठीक है। आप नर्सिंग मैनेजमेंट के अंदर दो से तीन पेज आराम से भर दोगे, ठीक है। एक बार आपको समझने की नीड रहेगी तो मैं अपकमिंग क्लासेस के दौरान नर्सिंग मैनेजमेंट लेके आऊँगा, ओके। अभी हम मेडिकल मैनेजमेंट और सर्जिकल मैनेजमेंट डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखिए मेडिकल मैनेजमेंट का मतलब होता है कि उसको मेडिसिन प्रोवाइड करना, ड्रग उसको प्रोवाइड करना। अब देखिए उसकी क्लिनिकल जो फीचर्स है उसके बेसिस पे अपन देखते हैं क्या क्या क्लिनिकल फीचर्स थे उसके, तो उसके बेसिस पे हम उसको क्या देंगे, मेडिसिन देंगे, ठीक है। पेन हो रहा है तो पेन के लिए हम क्या देंगे, एनाल्जेसिक देंगे, ओके। इन्फ्लामेशन हो रहा है, इन्फ्लामेशन के लिए हम क्या देंगे, एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स देंगे, ठीक है। फीवर हो रहा था एंटीपायरेटिक ड्रग्स देंगे, ओके। तो ऐसे ही हमें क्या करना है, इसका मैनेजमेंट करना है। तो मेडिकल मैनेजमेंट में हम क्या करेंगे, पहले to provide the antibiotics like penicillin दे देंगे, एनाल्जेसिक दे देंगे, उसको पेन हो रहा है इसलिए, एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स उसको इन्फ्लामेशन हो रही है इसलिए दे देंगे, non steroid anti inflammatory drugs का यूज करेंगे अपन इसके अंदर, एंटीपायरेटिक ड्रग्स दे देंगे, मतलब कि उसको फीवर आ रहा है तो उसको एंटीपायरेटिक ड्रग्स दे देंगे, ठीक है। Carefully suctioning of the ear करेंगे, मतलब कि देखिए इसके अंदर क्या होता है कि ऑटोस्कोपिक की जो ऑटोस्कोपिक होता है, मतलब कि इससे क्या हम इंटरनल मिडिल ईयर को हम स्कोप की सहायता से देख के इसका सक्शनिंग करना है, कहीं टच नहीं हो जाए, कहीं रप्चर नहीं हो जाए मेम्ब्रेन वगैरह, तो इसको केयरफुली अपन को सक्शनिंग करना है। सक्शनिंग का मतलब होता है कि कोई भी फ्लूइड्स वगैरह है ईयर के अंदर तो उसको बाहर निकालना, सक करना, ओके। फिर आता है इसका सर्जिकल मैनेजमेंट। सर्जिकल मैनेजमेंट में हम देखेंगे, पहला देखेंगे टिम्पेनोप्लास्टी। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, जो हमारी टिम्पेनिक मेम्ब्रेन है वो उसमें अगर कोई भी किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया, इन्फ्लामेशन हो गया, ठीक है, तो उसको हम क्या करेंगे, रिपेयर करेंगे। टिम्पेनोप्लास्टी का मतलब होता है रिपेयर करना, और इधर टिम्पेनोस्टोमी, टिम्पेनोस्टोमी का मतलब होता है रिमूव करना, ठीक है। जैसे टिम्पेनिक जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन है वो क्या होती है पूरी मतलब कि डिस्ट्रॉय हो गई, ख़राब हो गई, तो उसको क्या करना है, रिमूव करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम टिम्पेनोस्टोमी करेंगे। अब आता है एक स्टे स्टेपेडेक्टोमी। स्टेपेडेक्टोमी का मतलब होता है जो हमारी बोन थी ना, मिस बोन, मेलियस इनका स्टेपिस, तो स्टेपिस बोन को हम क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे, क्योंकि इस ये क्या हो जाती है इसके अंदर डिस्ट्रॉय मतलब कि ख़राब हो जाती है, तो इसको क्या करना है अपन, अपन को क्या करना है, इसको हटाना है, ओके। एक होता है मैस्टोइडेक्टोमी। मैस्टोइडेक्टोमी मैस्टोइडेक्टोमी जैसे कि मैंने बताया था कि जो मैस्टोइड बोन होती है ना उसको रिमूव करना है इसके अंदर, ओके। जो मिडिल ईयर का कॉम्प्लिकेशन अपन ने पढ़ा था, तो इसके अंदर मैस्टोइडेक्टोमी करेंगे, ओके। अब हम आगे चलते हैं इसका नर्सिंग डायग्नोसिस। प्रायोरिटी वाइज मैंने नर्सिंग डायग्नोसिस लिखा है। अब देखिए जो नर्सिंग डायग्नोसिस होता है ना वो किसके बेसिस पे अपन बनाते हैं। नर्सिंग डायग्नोसिस जो मैं हमने असेसमेंट किया है, असेसमेंट का मतलब होता है जो भी सब्जेक्टिव डाटा ऑब्जेक्टिव डाटा है वो कलेक्ट किए है, उनके बेसिस पे हम क्या करते हैं, नर्सिंग डायग्नोसिस बनाते हैं, ठीक है। जैसे कि क्लिनिकल फीचर्स, हमने क्या क्या क्लिनिकल फीचर्स देखा, जैसे कि उसको पेन हो रहा था, ठीक है, सीवियर पेन हो रहा था, तो पहले हम क्या करेंगे उसके जो नर्सिंग डायग्नोसिस बनाया जाता है, जैसे कि फर्स्ट उसको मतलब कि हमें पता है कि प्रायोरिटी वाइज उसको पेन हो रहा है तो पेन को रिलीव करवाना है हमें फर्स्ट, ठीक है। तो जैसे कि acute pain related to the inflammation of the middle ear, मतलब कि अक्यूट पेन उसको क्यों हो रहा है, क्योंकि उसके अंदर जो मिडिल ईयर है उसके अंदर क्या हो गया, इन्फ्लामेशन हो गया। इन्फ्लामेशन होने से उसको क्या हो रहा है, एक्यूट पेन हो रहा है। सेकंड है इसकी एंजाइटी। एंजाइटी मतलब कि देखिए अब पेशेंट है उसको एंजाइटी क्यों हो रही है, क्योंकि यार उसको लग रहा है कहीं मेरी हियरिंग लॉस नहीं हो जाए, ठीक है, उसको अनकम्फर्ट इरिटेशन हो रहा है, इस वजह से उसको क्या हो रही है, एंजाइटी हो रही है, ठीक है। तो इम्पेयर्ड वर्बल कम्युनिकेशन, अब देखिए इम्पेयर्ड वर्बल कम्युनिकेशन क्यों होगा, इम्पेयर्ड वर्बल कम्युनिकेशन क्यों होगा, देखिए जो इम्पेयर्ड वर्बल कम्युनिकेशन क्यों होगा, देखिए भैया अब सुनाई नहीं दे रहा उसको, effective of the hearing loss, उसके हियरिंग लॉस हो गया तो उसको सुनाई नहीं दे रहा, तो वो कैसे वर्बल करेगा, मतलब कि कम्युनिकेशन कैसे करेगा, ठीक है। भाई मेरे को सुनाई नहीं दे रहा कि आप क्या पूछना चाह रहे हो, तो मैं क्या रिप्लाई करूँगा, क्या रिस्पॉन्स करूँगा उसका, कोई रिस्पॉन्स नहीं करूँगा, ठीक है। तो इम्पेयर्ड वर्बल कम्युनिकेशन होगा। फिर हो गया disturb sensory perception. Disturb sensory perception का मतलब होता है जैसे कि हियरिंग लॉस हो गया, ठीक है, उसको सुनाई नहीं दे रहा, उसकी नर्व डैमेज हो गई, तो उसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि इसके अंदर बताया हुआ एक तो ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, ठीक है, सेकंड इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है, फिर होता है तीसरा इसके अंदर ऑडियो ऑडिटरी नर्व डैमेज, जो हमारी ऑडिटरी नर्व होती है ना वो क्या हो जाएगी, डैमेज होगी। ऑडिटरी नर्व जो इम्पल्स है उनको कहाँ तक लेके जाती है, ब्रेन तक लेके जाती है, ओके। फिर आता है रिस्क ऑफ injury. अब भाई तेरे को सुनाई नहीं दे रहा, ठीक है, दिखाई नहीं दे रहा, तो तू क्या होगा, इन्फेक्शन ऑफ injury होगी, तू गिर सकता है, तू पड़ सकता है, ओके। और लास्ट है इन्फेक्शन। इन्फेक्शन क्यों हो सकता है, related to presence of the pathogens, मतलब कि आपकी बॉडी के अंदर पैथोजेंस माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो आपको क्या हो सकता है, इन्फेक्शन का खतरा रहेगा। आप हॉस्पिटल में हो उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है। I hope आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.